क्वेश्चन में क्या दिया है कि A and C takes ten days and five days, ten days more and five days less respectively than B. इसका मतलब क्या है कि अगर B ने किसी काम को दस दिन में किया होता तो A उसको बीस दिन में करता और C उसको पाँच दिन में करता। इसके बाद क्या है, आइए देखिए, बोलता है कि A alone started the work, A ने अकेला काम स्टार्ट किया है and was replaced by C. C ने A को रिप्लेस किया कितने दिन बाद, सिक्सटीन डेज बाद, और C ने खुद दो ही दिन काम किया है। ऐसा करने पे पाया गया कि two third of the work is completed, दो तिहाई work ही कंप्लीट हुआ है। तो हमें बताना है कि B को काम करने में कितना टाइम लगेगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा डेटा दिया हुआ है, तो इस टाइप के क्वेश्चन में एक्स अज्यूम करके हम बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। यहाँ पे हमने ए लिख लिया, ए हो गया अपना बी, ए हो गया सी। मान लेते हैं ए ने एक्स डेज में काम को कंप्लीट किया है। अच्छा, इधर हम लिख रहे हैं डेज, ए नहीं बी ने एक्स डेज में काम को कंप्लीट किया है। ए कितना टाइम लेगा, एक्स प्लस टेन लेना चाहिए। सी कितना लेगा, एक्स माइनस फाइव। जो टोटल work हम अज्यूम करते हैं, इन तीनों का एलसीएम अज्यूम करते हैं, तो एलसीएम क्या हो जाएगा, x plus ten into x into x minus five. ये हो गया अपना क्या, total work. T dot W का मतलब क्या हो गया, टोटल work. यहाँ तो भी समस्या नहीं है। तो x प्लस टेन डेज में काम करता है टोटल work A, तो इसका इफिशियंसी क्या हो जाएगा, तो इफिशियंसी आ जाएगा x into x minus five, x plus ten से डिवाइड कर दिया। B का इफिशियंसी अगर हम देखें तो यह है x प्लस टेन इंटू का x माइनस फाइव, और C का इफिशियंसी आपका आ रहा है x into x minus x into x plus ten, तो x into x plus ten हमने लिख लिया। अभी इफिशियंसी हमें पता चल गया। क्वेश्चन में क्या बोला है कि A ने सिक्सटीन डेज काम किया, C ने दो दिन काम किया, और ऐसा करने से टोटल work का दो तिहाई work ही हुआ है। ठीक, तो सिक्सटीन डेज में ए कितना काम करेगा, sixteen x into x minus five आ जाएगा। C कितना काम करेगा दो दिन में, two x into x plus ten हो जाएगा, और ये सब मिलके दो तिहाई of total work x into x plus ten और एक्स माइनस फाइव हुआ है। दोनों साइड से एक्स कैंसिल हो जाएगा, दो भी कैंसिल हो रहा है, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री की चौबीस times x minus five plus three times x plus ten, और इधर आ रहा है आपका x plus ten into x minus five आएगा। चौबीस से तीन सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन एक्स माइनस एक सौ बीस और प्लस तीस minus ninety equal to x square plus five x minus fifty आ रहा है।
कितना आ जाएगा, x square minus twenty two x plus का फोर्टी इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ से आपको दिखेगा कि एक तो x माइनस ट्वेंटी आ रहा है, दूसरा आ रहा है x minus two equal to zero. X का वैल्यू या तो ट्वेंटी चलेगा या टू चलेगा। देखिए x का वैल्यू टू हो नहीं सकता है, ट्वेंटी ही होना पड़ेगा, क्योंकि अगर टू हो गया तो टू माइनस फाइव जो है निगेटिव आ जाएगा, निगेटिव कैसे होगा। तो x का वैल्यू ट्वेंटी हो गया, हमें निकालना क्या है कि b कितने दिन में काम को कंप्लीट करेगा, तो b तो x दिन में काम को कंप्लीट करता है, तो इसका आंसर आ गया है ट्वेंटी डेज। तो उम्मीद है ये आपको सोल्यूशन समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट रह जाए तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ लें। तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट पीवाईक्यू का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।